Hello and welcome to Aditya classes, जहाँ पे हम इन दिनों बात कर रहे हैं Job Shop Scheduling की। तो अब लास्ट टाइम जो हमने क्वेश्चन लिया था वो बिल्कुल पहली बार लिया था, तो कुछ नए कंसेप्ट्स थे, हो सकता है थोड़ा सा कोई कन्फ्यूजन हो, तो इस बार के एग्जाम्पल से वो थोड़े और क्लियर हो जाएंगे। हम इनको दो तरह से सॉल्व करने की कोशिश कर रहे हैं, दो रिप्रेजेंटेशन से सॉल्व कर रहे हैं। एक तो हम इंडिविजुअल मशीन के लिए शेड्यूल बनाने की कोशिश कर रहे हैं और एक गैंट चार्ट रिप्रेजेंटेशन कर रहे हैं। तो पिछली बार जो हमने एग्जाम्पल लिया था उसमें पहले गैंट चार्ट बनाया था और फिर इंडिविजुअल मशीन्स का शेड्यूल बनाया था। इस बार हम पहले इंडिविजुअल मशीन का शेड्यूल बना लेते हैं, फिर गैंट चार्ट बना करके देख लेंगे। तो देखते हैं किस तरह से इसको वर्कआउट कर सकते हैं। हमने जो इंडिविजुअल शेड्यूल तैयार किया था उसके लिए हमने क्या किया था, वी हैड जॉब्स। तो सबसे पहले यहाँ पे अपन लिख सकते हैं, let us say we have job 5, job 4, job 3, job 2, job 1। और मशीन लेवल पे हमारे पास दो तरह के टाइम्स थे, अर्लीस्ट स्टार्ट टाइम्स था और प्रोसेसिंग टाइम्स थे। तो मशीन्स हमारे पास कितनी हैं इस बार, 1 2 3 4, ज़्यादातर सभी में 4 तक एंगेज हो रही हैं, 1 2 3 and 4। We have M1, M2, M3 and M4. Earliest start times वो टाइम्स होते हैं जो हम आइसोलेशन में सोच रहे होते हैं। हम सोचते हैं कि कोई और जना अगर बीच में नहीं आता है, कोई और टास्क पहले नहीं लिया जाता है, सबसे पहले मेरा ही जॉब होता है, तो मेरी टाइमिंग क्या रहेगी, तो मैं कब फ्री हो जाऊंगा इस पूरे काम से। Earliest start time and processing times, processing times and कैसे बनते हैं ये लास्ट टाइम आपने देखा होगा, और अगर डाउट्स हैं तो अभी हम फिर से देख सकते हैं कि ये टाइम्स कैसे आए थे हमारे पास। इन टाइम्स के अंदर if I take job one, job one को फर्स्ट मशीन पे कितनी प्रोसेसिंग चाहिए, 3 मिनट्स की, 3 मिनट्स की हो गई। जॉब 1 को सेकंड पे कितनी चाहिए, 5 मिनट्स की। थर्ड मशीन पे कितना काम चाहिए, 8 मिनट्स का, और लास्ट पे चाहिएगा 10 मिनट्स का। इसी तरह से अगर हम जॉब 2 का देखते हैं, फर्स्ट पे 7, फिर 6, फिर 5 और फिर 3, 7, 6, 5 और फिर 3 मिनट्स की प्रोसेसिंग चाहिए जॉब 2 को। जॉब 3 की बात करते हैं तो 1 पे तो जाएगा ही नहीं, 2 3 and 4, 6 3 and 4, 6 3 and 4, वो यहाँ पे तो जाएगा ही नहीं। जॉब 4 की बात करते हैं तो वो ना 1 पे जा रहा है ना 4 पे जा रहा है, सिर्फ 2 पे और 3 पे जा रहा है। 2 पे 3 मिनट्स और 3 पे 9 मिनट्स, 3 एंड 9।
इतनी ही प्रोसेसिंग उसको चाहिए दो ही मशीन्स के ऊपर। और अगर फिफ्थ जॉब की बात करते हैं तो वन टू फोर, इसका मतलब थ्री पे नहीं जा रहा है, वन पे four six and nine, four six and nine, three पे वो नहीं जा रहा है। ये तो प्रोसेसिंग टाइम्स हुई। अब ये कब अराइव कर रहे हैं उस हिसाब से हम इनका देख लेते हैं। जॉब वन को सबसे पहले मशीन टू पे अराइव कर रहा है, वहीं पे आ रहा है, वो लैंड कर रहा है, उतर रहा है, रुक रहा है। तो इसका मतलब job two, job one machine two पे टाइम जीरो पे लैंड कर जाएगा। इसको हम दूसरे कलर में डाल देते हैं जिससे ये अपने थोड़े से मिक्स नहीं होंगे। Will make use of blue colour. सबसे पहले ये यहीं आ रहा है, ठीक है, टू पे आ जाएगा, कोई वेटिंग टाइम नहीं है, जीरो पे ही शुरू हो जाएगा। जीरो एंड फाइव, पाँच मिनट में इसका ये काम हो जाएगा। फिर पाँच मिनट बाद ये कहाँ आ जाएगा, फोर्थ मशीन पे। यहाँ तो जीरो पे आया था लेकिन यहाँ पाँच पे आया क्योंकि इधर पाँच मिनट लगे। फाइव और दस मिनट की प्रोसेसिंग, फिफ्टीन मिनट्स में ये यहाँ से फ्री हो जाएगा और यहाँ पहुँच जाएगा थर्ड मशीन पे। थर्ड मशीन पे ये कब पहुँच रहा है, fifteen, fifteen and eight twenty three, twenty three पे ये यहाँ पहुँच जाएगा। और ये अपना ऐसा अज्यूम कर रहा है कि ट्वेंटी सिक्स पे इसका पूरा काम हो जाएगा और ये बिल कटवा के बाहर निकल जाएगा, अज्यूमिंग कोई और नहीं है बीच में। सिमिलरली ये अगर अपना प्लान करे जॉब टू, तो ये क्या प्लान कर रहा है कि सबसे पहले मैं जा रहा हूँ मशीन वन पे, so I am arriving at zero, zero plus seven minutes का काम होगा तो सात मिनट में मैं कहाँ पहुँच जाऊँगा अपनी सेकंड डेस्टिनेशन। इसकी सेकंड डेस्टिनेशन क्या है, फोर्थ मशीन, मशीन फोर। तो सेवन मिनट्स में ये कहाँ आ सकता है, यहाँ पे। सेवन एंड थ्री टेन, फिर ये जाएगा थर्ड मशीन पे, टेन एंड फाइव फिफ्टीन, फिर ये जाएगा यहाँ पे fifteen and six twenty one. तो seven and three ten, ten and five fifteen, fifteen and six twenty one minutes की इसकी प्रोसेसिंग इस तरह से हो जाएगी, अलग अलग मशीन्स पे जिस जिस सीक्वेंस में जा रहा है। ये सबसे पहले फोर्थ मशीन पे आ रहा है, बिल्कुल सही है। जीरो प्लस फोर, ये यहाँ पे सेकंड मशीन पे पहुंच जाएगा फोर मिनट्स में, सेकंड मशीन में पहुंच जाएगा फोर मिनट्स में। फिर four plus six ten, ten में फ्री हुआ और ये पहुंच गया थर्ड मशीन पे, डन। और फिर हमारे पास फोर्थ मशीन है, थर्ड मशीन से शुरू हो रहा है इसका जर्नी, जीरो प्लस नाइन, ये नाइन पे यहाँ पहुंच जाएगा, नाइन एंड थ्री ट्वेल्व, इसका काम खत्म। Job five starting its journey with second machine, zero plus six six, और फिर ये फोर्थ पे जाएगा छः, six and nine fifteen, fifteen पे ये यहाँ आ जाएगा, फिफ्टीन एंड फोर नाइनटीन। तो इसके जो नाइनटीन, ये सोच रहा है, ये सोच रहा है कि ये इस तरह से उस वर्कशॉप में मूव करेगा, मशीन टू से मशीन फोर और फिर मशीन फोर से मशीन वन, और ये नाइनटीन मिनट्स में फ्री हो जाएगा। ऐसा इसकी प्लानिंग है।
बट उस वर्कशॉप पे तो कई सारे जॉब्स आ रहे हैं, तो वर्कशॉप को तो ऐसा प्लान करना पड़ेगा कि सारे जॉब्स कुल मिला करके एक मिनिमम वेटिंग टाइम के अंदर जल्दी से जल्दी फ्री कर सकूं। तो वो इस हिसाब से नहीं चलेगा, वो अपने प्लान के हिसाब से चलेगा। वो क्या करेगा कि सबसे पहले कौन आया, कहाँ पर आया। सबसे पहले हम देखें तो टाइम जीरो पे one two three four five arrivals मिले मेरे को। अब फाइव अराइवल्स आ गए तो पांचों जनों में तो टाई हो गई। तो फिर वो क्या करेगा, शॉर्टेस्ट टाइम लेगा सबसे पहले। शॉर्टेस्ट टाइम फर्स्ट लेने में, शॉर्टेस्ट प्रोसेसिंग टाइम लेने में क्या होगा, ये सेवन मिनट्स की प्रोसेसिंग मांग रहा है, सिक्स फाइव नाइन फोर, सबसे कम प्रोसेसिंग कौन मांग रहा है, ये मांग रहा है। तो सबसे पहला जो असाइनमेंट हो रहा है, अलॉटमेंट हो रहा है, जॉब थ्री को हमने कह दिया कि मशीन फोर पे भेज दो, क्योंकि टाइम जीरो पे आया है और सबसे कम टाइम मांग रहा है। डन। अब ये जीरो पे जब जाएगा तो फोर पे फ्री होगा। अगर फोर से पहले इस मशीन पे कोई भी आता है तो गड़बड़ है। कोई भी आ रहा है क्या? कोई भी नहीं आ रहा। ये फाइव मिनट्स पे आ रहा है, ये सिक्स मिनट्स पे आ रहा है, सेवन मिनट्स पे आ रहा है, तो no issues at all, free हो गए हम। जब यहाँ पे कोई अपडेट्स नहीं हुई है तो जॉब लेवल पे भी कोई अपडेट्स नहीं है। ये जीरो का अलॉटमेंट हो गया। नेक्स्ट अब वापस से देखते हैं, seven six five and nine, ये सबसे कम लग रहा है। मशीन टू का पहला अलॉटमेंट बन गया। ये कब फ्री होएगा? ये जीरो पे शुरू होगा, फाइव पे कंप्लीट होगा। क्या फाइव से पहले कोई भी आ रहा है इसमें? ये तो लेट आ रहा है, ये जल्दी आ रहा है, तो अब ये ऐसा नहीं कर सकता, इसको थोड़ा सा लेट होना पड़ेगा। इस, इसने सोचा था कि इसकी प्रोसेसिंग फोर पे शुरू हो जाएगी, पर इसकी प्रोसेसिंग फोर पे शुरू नहीं होगी, मिनिमम फाइव तक तो डिले होएगी। ये जीरो पे आया हुआ था बट इसको नहीं मिला है मशीन, तो अब ये मशीन तो कब फ्री होएगी? फाइव पे होएगी। तो इन दोनों के अंदर डिले आ गया। This is arriving at fifteen, this is arriving at nine, तो इसमें तो अपने को कोई चिंता नहीं है। तो फिफ्टीन और नाइन से तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये जो दो जल्दी आए हुए थे इनको हमने डिले कर दिया है। कितना डिले किया? इसको वन मिनट डिले किया है, तो ये पूरा जॉब वन मिनट डिले हो जाएगा। ये तो हो गया, ये इलेवन बन जाएगा। ये तो जब आपका काम पहले ही हो गया तो इसकी तो कोई डिले की बात नहीं है, तो पहले हो गया फ्री, बचा हुआ सारा काम वन मिनट डिले हो गया। इसको आपने कितना डिले करा दिया? जीरो पे एक्सपेक्ट कर रहा था और फाइव तक डाल दिया, तो ये फाइव मिनट्स डिले हो गया। तो ये सारे काम इसके फाइव मिनट्स डिले चलेंगे। Fifteen becomes twenty, six becomes eleven, सब कुछ डिले हो गया इसका। फाइन। तो अब हमारा ये एक ज़ीरो चला गया, एक ज़ीरो चला गया, एक ज़ीरो कैंसिल हो गया। अब हमारे पास जो, जो दो ज़ीरोस बचे हैं, नाइन एंड सेवन है, तो उनमें से ये सेवन छोटा लग रहा है। तो let me make this first allotment for machine one job two. ये कब फ्री करेगा? जीरो पे शुरू करेगा, सेवन पे फ्री करेगा। पूरी मशीन में कोई भी जना सेवन मिनट से पहले अगर आ रहा है तो, तो गड़बड़ है, अदरवाइज ओके। ये ट्वेंटी थ्री पे आएगा, नो इश्यूज। ये ट्वेंटी पे आएगा, कोई परेशानी नहीं, हम तो सेवन पे फ्री कर देंगे, नो अपडेट्स रिक्वायर्ड। इतने सारे जीरोस तो हो गए, अब ये एक लास्ट जीरो बच रहा है। एक जीरो और था वो कैंसिल हो गया है तो उसको छोड़ देते हैं। अब जब ये एक ही जीरो है तो इसको भी अलॉट कर दो। ये क्या कर रहा है? जीरो पे एंगेज करेगा और नाइन पे फ्री करेगा। अगर नाइन से पहले कोई आ रहा है इस पूरी मशीन पे तो वो डिले होएगा।
ये फिफ्टीन पे आ रहा है, कोई परेशानी नहीं, ये टेन पे, ये इलेवन पे, कोई चिंता नहीं, तो कोई अपडेट्स नहीं हुई। तो हमारी जो फर्स्ट राउंड की कैलकुलेशंस की है हमने, जीरो वाले जो अभी सारे क्लियर किए वो तो हो गए। अब वापस से नया छोटा वैल्यू ढूंढा जाए। सबसे शॉर्टेस्ट ट्वेंटी थ्री, अर्लीस्ट कौन आ रहा है, अर्लीस्ट ढूंढ रहे हैं अभी हम, सॉरी, अर्लीस्ट स्टार्ट टाइम किसका है, ये ट्वेंटी थ्री पे स्टार्ट करने की सोच रहा है, फिफ्टीन, ये फाइव है, ये नाइन है, ये फाइव है, तो हमारे पास दो फाइव्स हो गए यहाँ पे, एक फाइव हो गया यहाँ पे। तो now I can see that there are three fives. अब ये एक्चुअली एक टाई नहीं है, ऐसा लग रहा है कि ये तीनों जने पाँच मिनट पे आए हैं, बट ये पाँच मिनट पे नहीं आए हैं, ये अलग अलग टाइम पे आए हैं। ये तो फाइव पे ही, हाँ इनकी प्रोसेसिंग पाँच मिनट पे शुरू हो रही है, ऐसा ड्यू हो सकता है, लेकिन ये आया अलग अलग टाइम है। ये तो आया ही फाइव मिनट्स पे है, ये फोर मिनट्स पे आया था, इसको एक मिनट डिले कर दिया तो फाइव बन गया, ये जीरो पे आ गया था, तो इसका मतलब इन तीनों फाइव वालों में से ये सबसे जल्दी आया है। तो अब सबसे पहला फाइव जो सॉल्व हो रहा है वो कौन सा हो रहा है, ये सेकंड अलॉटमेंट हो गया इस मशीन का। फर्स्ट अलॉटमेंट तो हो रखा था, अब सेकंड हो गया। क्या हो गया इसमें, फाइव पे शुरू होगी प्रोसेसिंग, सिक्स मिनट्स की प्रोसेसिंग है, इलेवन तक अब ये मशीन एंगेज है। जीरो से फाइव यहाँ एंगेज हो गई, फाइव से इलेवन यहाँ एंगेज हो गई। कोई भी इलेवन से पहले आ रहा है तो उसको आगे खिसका देंगे। इलेवन से पहले कौन आ रहा है, ये तो नहीं आ रहा है, इसको अब फाइव नहीं, इसको इलेवन कर दो, और इसको भी नाइन नहीं, इसको इलेवन कर दो। तो हमने दो अपडेट्स किए हैं, अब इन दोनों के जॉब्स को भी अपडेट कर दो। फाइव हैज बिकम इलेवन, इसका मतलब डिले ऑफ सिक्स, तो eleven will become seventeen, delay of six. ये तो कंप्लीट हो गया तो कोई चिंता नहीं है, ये दोनों डिले हो गए। Nine has been delayed to eleven, a delay of two, लेकिन अब कोई है ही नहीं, एक है जो तो काम पहले हो गया, ये दोनों है ही नहीं, तो यहाँ पे अब कोई अपडेट करने की जरूरत नहीं रह जाती। अब अगर हम देखें तो कहाँ से हम शुरू हुए थे, फाइव से शुरू हुए थे, we had a five, five and five, तो उसमें से एक फाइव अलॉट हो गया, दूसरा फाइव कैंसिल हो गया, यही एक फाइव बचा है। Let me allot this, this becomes my second allotment. और ये कहाँ तक कैरी होगा, फाइव पे शुरू होगा, टेन की प्रोसेसिंग है, तो पाँच पे जब हम काम शुरू करेंगे, प्रोसेसिंग दस मिनट की है, पंद्रह मिनट हो गए, पंद्रह से पहले जो भी आ रहे हैं वो डिले हो जाएंगे। ये भी पंद्रह से पहले आ रहा है, पंद्रह तक रुको, इलेवन पे आ गया कोई बात नहीं, फिफ्टीन तक रुकना पड़ेगा अब आपको। तो ये दोनों जने अब फिफ्टीन तक डिले हो गए। अब मशीन पे डिले हुए हैं तो फिर जॉब्स में भी डिले होंगे। जब आपने इसको सेवन की जगह फिफ्टीन कर दिया है, एट मिनट्स डिले हुआ है, तो सारे जने एट मिनट्स डिले होंगे। ये डिले होके एटीन बन जाएगा और ये डिले होके ट्वेंटी थ्री बन जाएगा। उसी तरह से इसमें भी इलेवन टू फिफ्टीन चार मिनट का डिले आया है, तो ये सब जने चार मिनट डिले होंगे। ये तो खत्म हो गया, पहले ही अलॉटेड है, तो ये चार मिनट डिले होके कहाँ पहुंच जाएगा, ट्वेंटी फोर पे। This is how we update कि भाई आप सबसे पहले तो एक असाइनमेंट करो, उसमें जो आपका टाइम पहुंच रहा है, अगर कोई जना उससे पहले आ रहा है तो उनको फिर उस टाइम तक खिसका दो। जब खिसका दिया है तो ऑब्वियसली अब ये जो सोच रहा था कि मैं सात पे यहाँ फ्री हो जाऊंगा, फिर मैं दस पे यहाँ हो जाऊंगा और पंद्रह पे, वो नहीं बैठेगा। अब तो फिफ्टीन तक तो मैं ही एंगेज करके बैठा हूँ, फिफ्टीन तक तो वर्क स्टेशन ही नहीं मिलेगा, तो सब कुछ डिले हो गया। Now what are our best times? Twenty three, twenty three, there are two elevens, there are a few fifteens and a couple of elevens. तो इन इलेवेंस में से ये इलेवन फाइव से आया बैठा है और ये इलेवन अभी जस्ट नाइन पे ही आया है। तो दो प्रोसेसिंग टाइम इसका कम है, लेकिन जल्दी कौन आया बैठा है? ये। तो फिर यहाँ पे कौन असाइन होगा? फर्स्ट डन, सेकंड डन, दोनों इलेवन है, प्रोसेसिंग टाइम इसका है, लेकिन ये टाई है ही नहीं। टाई कब होती है? जब दोनों जने सेम टाइम पे आए। ये दोनों सेम टाइम पे नहीं आए, ये नाइन पे आया है और ये फाइव पे आया है। यस, ये आया फोर पे था, बट अब वो फोर अब काउंट नहीं करेंगे। मैं तो यही काउंट करूंगा ना कि मेरे सामने ये कब आया। तो मेरे सामने तो ये कब आया था? फाइव पे आया था इस पर्टिकुलर मशीन के ऊपर, और मैंने इसको कहा कि भाई इलेवन तक डिले कर लो। वो फोर वाला डिले तो कोई पुराना डिले होगा, पिछली मशीन पे क्या डिले हुआ आई एम नॉट कंसर्न। मेरे पास जो कब आ रहा है, मेरे पास फाइव पे मैंने इसको देखा था और अब ये इलेवन तक डिले हो चुका है। ये नाइन पे आया था और इलेवन तक डिले हुआ था, इसका मतलब जल्दी ये आया था। तो दोनों इलेवन में से असाइनमेंट हो रहा है, अलॉटमेंट मिल रहा है। जॉब थ्री को अलॉटमेंट मिल गया सेकंड मशीन पे। इलेवन प्लस सिक्स सेवनटीन, ये तो ट्वेंटी थ्री पे आ रहा है, नो इश्यूज। ये गड़बड़ हो गई, इसको डिले करना पड़ेगा कहाँ तक? सेवनटीन तक, क्योंकि ये सोच रहा था कि इलेवन पे शुरू हो जाएगा काम, पर जब यहाँ अलॉट हो गया तो अब सेवनटीन तक डिले हो गया। दिस इज इट। इसमें कोई चेंजेस है नहीं क्योंकि अलॉटेड है। इसमें आपने सिक्स मिनट्स का डिले किया है तो पूरे में सिक्स मिनट्स का डिले कर दो, कहीं जरूरत ही नहीं है। ये दोनों पार्टिसिपेट नहीं कर रहे, अलॉटेड है। तो we are through with this eleven. अब वापस से देखें तो ये इलेवन कट चुका है, तो we are left with two fifteens, तीन फिफ्टीन्स हो गए, वन टू तीन फिफ्टीन्स है। ये फिफ्टीन कब आया? ये तो फिफ्टीन मिनट्स पे ही आया है, जब कोई कटिंग नहीं है तो फिफ्टीन पे ही आया। ये फिफ्टीन सेवन पे आया और ये फिफ्टीन इलेवन पे आया। तो जल्दी कौन आया? फर्स्ट ही आया। तो इसका मतलब, और वैसे shortest processing time में भी ये है, बट वो देखेंगे ही नहीं क्योंकि टाई नहीं है। फिफ्टीन पे मैं इनको मशीन दे रहा हूँ, बट किसको दूंगा जो जल्दी आया। जल्दी में कौन आया? ये सेवन पे आया था और ये इलेवन पे आया था, तो machine goes to him. Fifteen plus three eighteen. अब अगर इधर कोई भी जना है जो एटीन से जल्दी आ रहा है उसको डिले कर दो। एक जना है, उसको कह दिया भाई अभी एटीन से पहले तो आपका काम नहीं होगा क्योंकि फिफ्टीन प्लस थ्री इज एटीन। वो एटीन तक बैठा रहेगा। अब आपने इसको कितना डिले कर दिया है? थ्री मिनट्स डिले कर दिया है, तो ये भी कितना डिले हो जाएगा?
थ्री मिनट्स डिले हो जाएगा। तो we are through with this fifteen also. ये फिफ्टीन कट गया है तो यही एक फिफ्टीन बचता है। तो यहाँ पे हम क्या कर सकते हैं, सेकंड अलॉटमेंट कर सकते हैं। सेकंड अलॉटमेंट होते ही क्या हो गया, फिफ्टीन प्लस एट ट्वेंटी थ्री। कोई भी जने जो ट्वेंटी थ्री से डिलेड हैं उनको आगे करो, ट्वेंटी थ्री से जल्दी आ रहे हैं। एक तो ये आ रहा है, इसको ट्वेंटी थ्री बना दो, इसको भी ट्वेंटी थ्री बना दो। एटीन को ट्वेंटी थ्री बनाने में I made a delay of five, उसको पाँच मिनट आगे धकेल दिया है, तो अपडेट कर दो, इसको भी पाँच मिनट आगे धकेल दो, तो ये हो गया ट्वेंटी एट। इन दोनों में ज़रूरत नहीं है। सेवनटीन को ट्वेंटी थ्री बनाने में सिक्स मिनट्स का डिले डाला है, डाल दो, ये दोनों तो कंप्लीटेड है, यही अकेला बचता है तो कोई दिक्कत नहीं है। तो we are through with all fifteens. अब अगर मैं देखता हूं तो यहाँ एक ट्वेंटी थ्री बचा है, ट्वेंटी एट, सेवनटीन, यहाँ सेवनटीन है एक, तो तीन ट्वेंटी थ्रीज, एक सेवनटीन, एक एटीन। तो ऑब्वियसली हम सेवनटीन पे चल देते हैं। सेवनटीन को असाइनमेंट मिलेगा तो कितना मिल जाएगा, वन टू थ्री, इस मशीन का फोर्थ अलॉटमेंट हो गया। सेवनटीन प्लस थ्री ट्वेंटी, बीस मिनट के अंदर अंदर कोई आ रहा है तो डिलेड है, अदरवाइज अलाउड है, क्योंकि हम मशीन छोड़ेंगे बीस मिनट पे, ये अट्ठाईस मिनट पे आ रहा है, नो इश्यूज। सेवनटीन हो गया, उसके बाद इस एटीन को अलॉट कर देते हैं क्योंकि यही एक स्मॉलेस्ट वैल्यू है। One two three and four, eighteen plus nine twenty seven. यहाँ तो कोई बचा ही नहीं है तो उस ट्वेंटी सेवन को देखने की चिंता नहीं है। अगर कोई ट्वेंटी सेवन से जल्दी आ रहा होता तो हम उसको डिले करते हैं, बट यहाँ तो सब अलॉटेड है, तो एटीन प्लस। अब छोटे क्या वैल्यूज हैं, twenty three, twenty three and twenty three. ये तो आ ही ट्वेंटी थ्री पे रहा है, छोड़ो इसको एक बार। ये एटीन पे आ गया था, ये सेवनटीन पे आ गया था, सबसे जल्दी कौन सा आ गया था, ये आ गया था। तो will make an assignment one two and ये अलॉटमेंट हो गया twenty three plus three, twenty six minutes तक अब मैंने इस मशीन को एंगेज कर दिया है, कोई है तो रुक जाओ। ट्वेंटी थ्री पे आ रहा था, उसको डिले कर दिया, ट्वेंटी सिक्स कर दिया है। जब इसको तीन मिनट डिले किया है तो ये भी थ्री मिनट्स डिले होगा और ये थर्टी वन बन जाएगा। पहले मशीन डिले होता है, फिर जहां जहां मशीन डिलेज इंट्रोड्यूस हुए हैं वहां पे जॉब डिले होते हैं। तो जब आपने इसको कह दिया कि भाई अब आपको थोड़ी देर और रुकना पड़ेगा, तो ऑब्वियसली ये काम भी रुक गया है, तो पूरा ही काम डिले हो जाएगा इसका। तो ये ट्वेंटी थ्री अलॉटेड, अब ये अकेला ट्वेंटी थ्री रह गया है, वन एंड टू, ये ट्वेंटी थ्री अलॉट होगा तो twenty three plus three twenty six, twenty six से पहले कोई आ रहा है तो हटा दो, ये ट्वेंटी सेवन पे आ रहा है तो नो इश्यूज। अब यहाँ सारे अलॉटमेंट हो गए थर्टी वन ट्वेंटी सिक्स, यहाँ सारे अलॉटमेंट हो गए, सारे अलॉटमेंट हो गए ट्वेंटी सेवन, तो we have a twenty six, twenty seven and thirty one, तो ये अलॉटमेंट पहले होएगा।
क्योंकि ये 26 है, 31 है, 27 है, तो 26 को हमने कर दिया पहले अलॉट। 26 प्लस 5 31, कोई और ड्यू नहीं है तो कोई अपडेट्स नहीं होंगी। नेक्स्ट हम उधर चले गए 1 2 and 3, 27 and 4 31, 27 पे शुरू होगा, 4 पे खत्म होगा, 31। कोई ड्यूज नहीं है तो कोई अपडेट्स नहीं होंगी। लास्ट ये रह रहा है तो 1 2 3 4 5, फिफ्थ अलॉटमेंट इसको मिल जाएगा। तो ये बने हमारे अलॉटमेंट जहाँ पे हमने तैयार किया एक शेड्यूल फॉर इंडिविजुअल मशीन्स। अब इसको अगर हम फेयर करके लिखें यहाँ पे तो ये किस तरह का बन जाएगा, schedule for individual machines, J5, J4, J3, J2 and J1. Machine 1, machine 2, machine 3 and machine 4. Then we can have earliest start time and processing time for each of the machines. Earliest start time and processing time. Earliest start time and अब हम यहाँ से फेयर कर सकते हैं इसको, क्योंकि इसमें काफ़ी ओवर राइटिंग्स और वो सारी हो गई हैं। तो क्या है, three seven dash dash four, three seven dash dash and four. You have a five double six three six, five double six three six. Then there is eight five three nine dash, eight five three nine and dash. And last one is ten three four dash nine, ten three four dash and 9. Times, final times are 5. It used to be 7, but finally we agreed upon 15, 0 dash 6 moved to 11, moved to 15, and finally we concluded on 18. इसी तरह से यहाँ देखते हैं अपन, तो ये तो पार्टिसिपेट ही नहीं कर रहे हैं। We have a 23, 0 and 27, 23, 0 and 27. इधर देखेंगे तो we have a 0, 31, 11, 0, 31 and 11, 17 and 5. इधर देखेंगे तो 15, 26, 23, ज़ीरो एंड डैश। ये बना मेरा फाइनल शेड्यूल, जो मैं अब आगे इन इंडिविजुअल मशीन्स के ऊपर भेज सकता हूँ कि भाई इसे सीक्वेंस में काम करना है। इस सीक्वेंस को भी अगर लिख दें तो उनको पता होगा कि सबसे पहले उनके पास कौन सा काम आ रहा है। तो now they will be knowing, जैसे ही आप मशीन वन पे जाएंगे उसको पता है कि सबसे पहले उसके पास जे टू आएगा, ज़ीरो से सेवन मिनट्स तक रन करेगा, फिर उसके पास जे वन आएगा सेकंड नंबर पे, ट्वेंटी थ्री से थ्री ट्वेंटी सिक्स मिनट तक रन करेगा, और फिर ट्वेंटी सेवन से फोर ट्वेंटी थर्टी वन तक जे फाइव रन करेगा। ये हुआ हमारा शेड्यूल फॉर इंडिविजुअल मशीन्स। अब हम इसके लिए एक गैंट चार्ट भी बना करके देख सकते हैं, जिसमें देख लेंगे कि अगर ये सेम वैल्यूज आ रही हैं तो we have done it well. और आप जैसा क्वेश्चन में पूछा जाएगा, अगर ये मेथड पूछा जा रहा है तो इस तरह से निकाल देंगे, अदरवाइज गैंट चार्ट से निकाल देंगे। दोनों पूछे जा रहे हैं तो दोनों निकाले जा सकते हैं। ये हो गई हमारी machine one, machine two, machine three and machine four. इसको हम कैसे सॉल्व करते हैं कि जैसे ही हम शुरू करते हैं देखते हैं कि जॉब वन कहाँ जाके खड़ा हो जाएगा, मशीन टू पे। जॉब वन टाइम ज़ीरो पे यहाँ आके खड़ा हो गया। कितनी देर की प्रोसेसिंग चाहिए इसको यहाँ पे? फाइव मिनट्स की। तो मशीन टू पे सबसे पहले जॉब वन आ गया है एट टाइम ज़ीरो और फाइव मिनट्स की चाहिए। हाँ, इधर जो हम लिख रहे हैं वो सारे ही ज़ीरो मिनट्स वाले हैं, तो आप कंफ्यूजन अवॉइड कर सकते हैं। यहाँ पे डायरेक्टली हम लिख सकते हैं J one with five. Job two कहाँ जाके खड़ा हो रहा है? फर्स्ट मशीन पे, सेवन मिनट्स की प्रोसेसिंग चाहिए। जॉब टू सेवन मिनट्स के लिए यहाँ गया है। जॉब थ्री फोर्थ मशीन पे जा रहा है फोर मिनट्स के लिए। जॉब फोर थर्ड मशीन पे नाइन मिनट्स के लिए, जितनी प्रोसेसिंग चाहिए। जॉब फाइव सेकंड मशीन पे जा रहा है सिक्स मिनट्स के लिए। जॉब फाइव सेकंड मशीन पे जा रहा है सिक्स मिनट्स के लिए। ये हमारे पास सारे जॉब्स आकर के खड़े हो गए। अब हम शुरू करें। ये सारे इमीडिएटली स्टार्ट हो सकते हैं क्योंकि अभी तो हमारे पास कोई काम है नहीं। फिर भी हम एक रूल लेके चलते हैं कि शॉर्टेस्ट प्रोसेसिंग टाइम को सबसे पहले लेते हैं। शॉर्टेस्ट प्रोसेसिंग टाइम ये रही, तो ये कब खत्म हो जाएगा?
फोर पे कंप्लीट हो गया जे थ्री का यहाँ पे काम। अब जे थ्री यहाँ से कहाँ चला जाएगा? We are talking of J three. J three fourth machine से कहाँ जाता है? सेकंड मशीन पे जाता है। जे थ्री फोर्थ मशीन से कहाँ जाएगा? सेकंड मशीन पर आ गया है। जे थ्री फोर्थ मशीन से कहाँ गया? सेकंड मशीन पे। कितनी देर का काम है? सिक्स मिनट्स का। कब गया है? फोर मिनट्स पे गया है। सिक्स मिनट्स का और उसको काम है। ये हमारी डिटेल्स हो गई। फिर अब हम आगे चलें, सबसे छोटा टाइम प्रोसेसिंग टाइम हो गया। Then we have a shortest processing time of five minutes. तो ये जे वन को यहाँ पे एंगेज कर सकते हैं फॉर फाइव मिनट्स। ये फाइव मिनट्स हो गया, ये जे वन हो गया। जे वन सेकेंड मशीन से कहाँ जाता है? फोर्थ मशीन पे टेन मिनट्स की प्रोसेसिंग के लिए। J one arrives here at five minutes for a processing time of ten minutes. ये जे वन को हमने पार्क करके रख दिया। तो फोर्थ, फिफ्थ, इसको भी शुरू किया जा, सिक्स्थ, अब ये सिक्स्थ तो एक्चुअली डिले हो गया है, तो ये अभी तो शुरू होगा नहीं, ये शुरू किया जा सकता है। सेवन वाला, seven J two, J two M one से निकल करके कहाँ जाता है? फोर्थ मशीन पे। कब आया ये यहाँ पे? सेवन मिनट्स पे। और इसको कितनी देर की प्रोसेसिंग चाहिए फोर्थ मशीन पे? थ्री मिनट्स की। जे टू इधर आ चुका है, तो J two has been allotted, J one has been allotted, J three has been allotted. J four अब यहाँ पे अलॉट हो ही सकता है nine minutes directly immediately right now. ये जे फोर अलॉट हो गया, और जे फोर कहाँ जाता है? एम थ्री से एम टू पे चला जाता है थ्री मिनट्स के लिए, एम टू पे। This is J four coming at nine, J four coming to machine two at nine for three minutes, three minutes की प्रोसेसिंग के लिए आया। तो अब हमारा J one, J two, J three, J four आ चुके हैं। जे फाइव को और अब इंट्रोड्यूस करना है। जे फाइव कब आ सकता है? एट अर्लीस्ट इस फाइव मिनट्स मार्क पे आ सकता है। उससे पहले जे थ्री आ गया है, तो अब हम यहां पर जे थ्री को लगाएं क्योंकि जे थ्री आ चुका है, या जे फाइव को। फाइव मिनट्स तक तो दोनों ही डिले हो गए, ये हमने पहले भी देखा था इसके अंदर भी कि दोनों जने डिले हो सकते हैं, लेकिन जल्दी कौन आया? जल्दी जे फाइव आया है जे थ्री से, क्योंकि जे थ्री तो फोर मिनट्स पे आया है। भाई मेरे को तो मेरी मशीन दिख रही है, मेरी मशीन पे ये कब आया है? फोर मिनट्स पे आया है, जबकि ये जीरो मिनट से खड़ा है। तो सबसे पहले जे फाइव जाएगा यहाँ पे सिक्स मिनट्स के लिए। Five plus six would make it eleven.
ये कौन हो गया? J five. J five allotted. J five कहाँ जाता है? जे एम टू से फोर्थ मशीन पे जाता है नाइन मिनट्स की प्रोसेसिंग के लिए। ये इधर आकर के खड़ा हो गया है जे फाइव, इलेवन मिनट्स पे आया है और प्रोसेसिंग कितनी चाहिए इसको? नाइन मिनट्स की। तो वी सी के जे फोर के मशीन फोर पे जे वन भी खड़ा है, जे टू भी खड़ा है, जे फाइव भी खड़ा है, लेकिन सबसे पहले जे वन आया था। तो we are through with J one, J two, J three, J four, J five, एक राउंड ऑफ अलॉटमेंट हो गया है। सब जने देखें यहाँ कहीं खड़े हैं, जे वन इधर रहा, J two, J three, J four, J five, सब जने वेट कर रहे हैं अपनी टर्न का। Now we start from here. सबसे पहले कौन सा टाइम आने वाला है? फोर मिनट्स का टाइम आएगा, जहां पे ये जे थ्री इधर, क्योंकि अब हम यहां से देख रहे हैं अभी कोई टाइम नहीं है, वन मिनट का कोई टाइम नहीं है, टू मिनट नहीं है, थ्री नहीं है, फोर मिनट्स पे एक जंप हुआ था, यहां से ये जे थ्री इधर चला गया था। इधर अभी तो इसको अलॉटमेंट है नहीं, तो एक बार रुक जाते हैं हम। फोर मिनट्स गया, फाइव मिनट्स पे क्या हुआ था? फाइव मिनट्स पे ये इधर आ गया था, इधर अलॉटमेंट हो सकता है, तो इसका मतलब अब इधर हम जे फाइव को सब, जे वन को सबसे पहले अलॉट कर देते हैं। जे वन अलॉट होगा एट फाइव शुरू कर रहा है, टेन मिनट्स की प्रोसेसिंग है, जे वन का काम यहाँ से हो गया, जे वन का काम यहाँ से हो गया, तो अब ये कहाँ जाता है? एम फोर से मशीन थ्री पे जाता है एट मिनट्स की प्रोसेसिंग के लिए। मशीन थ्री पे जे वन आ गया, कब आया? फिफ्टीन मिनट्स पे, और कितनी मिनट की फर्दर प्रोसेसिंग चाहिए इसको? एट मिनट्स की। तो जे वन इधर अलॉट हो गया और वापस से जाकर के नई जगह खड़ा है। तो J one, J two, J three, J four and J five, पांच जॉब्स हमारे पाइपलाइन में है। तो फिफ्थ मिनट पे हमने इसको शुरू कर दिया, डन। सेवन मिनट में एक अराइवल है, लेकिन अभी उसका कुछ कर नहीं सकते हैं क्योंकि अभी तो यहाँ पे हमारे पास प्रोसेसिंग चल रही है। आगे बढ़ते हैं, सेवन्थ मिनट पे ये भी कंप्लीट हो रहा है, लेकिन इधर कोई नया नहीं आया है फर्स्ट मशीन पे, कोई जना वेट नहीं कर रहा है, तो सेवन्थ मिनट पे हम कुछ स्टार्ट नहीं कर सकते हैं। फिर हम देखते हैं कि नाइन्थ मिनट पे इधर कुछ खत्म हो रहा है, लेकिन नाइन्थ मिनट पे ख़त्म होने से कुछ नहीं होता है क्योंकि यहाँ कोई वेट नहीं कर रहा है। यहाँ जो अर्लीस्ट अराइवल अब आने वाला है वो कब आने वाला है? फिफ्टीन पे। तो अभी नाइन मिनट के टाइम फ्रेम पे तो हमारे पास कुछ भी नहीं है। इलेवन मिनट पे हम देखते हैं तो yes we do have an arrival, लेकिन वो आगे आएगा। इधर देखें तो जे थ्री फोर मिनट्स पे आके खड़ा हुआ है, जे फोर नाइन मिनट्स पे आकर के खड़ा हुआ है। तो चलते चलते जब हम इलेवन पे पहुंचते हैं तो we can assign both of these. इन दोनों में से पहले कौन असाइन होगा? जे थ्री, क्योंकि वो फोर्थ मिनट पे आ गया। जे फोर कब आया है? नाइन्थ मिनट पे। तो यहाँ एक असाइनमेंट आएगा, J three four four minutes पे आया हुआ था, वो डिले हो गया तो यहाँ तक चला गया है, लेकिन वो सिक्स मिनट्स की प्रोसेसिंग लेगा तो वो कहाँ तक खींच देगा? सेवनटीन तक ले गया जे थ्री।
और जे थ्री मशीन टू से कहाँ जाता है? जे थ्री मशीन टू से जाता है मशीन थ्री पे, मशीन थ्री पे आ जाएगा। जे थ्री कब आ गया यहाँ पे? सेवनटीन मिनट्स पे यहाँ आ गया। जे थ्री सेवनटीन मिनट्स पे किस पे आ गया? मशीन थ्री पे। जे थ्री मशीन थ्री पे। कितनी देर की प्रोसेसिंग चाहिए इसको? थ्री मिनट्स। वापस से आगे चलते हैं। इलेवन मिनट्स तक तो हमने देख लिया, हमारे पास कोई काम नहीं है। आगे जब हम पहुंचते हैं तो यहाँ फिफ्टीन मिनट्स पे पहुंचते हैं। फिफ्टीन मिनट्स पे अब हमारे पास यहाँ दो जने लाइन में लगे हुए हैं जो कि वेट कर रहे हैं कि यहाँ टास्क खत्म हो। तो जैसे ही ये टास्क खत्म होता है, we have a J one, J two, J three, J four, J five सब जने। यहाँ पे अब जे टू अलॉट हो सकता है थ्री मिनट्स के लिए, टेकिंग इट टू एटीन। कौन अलॉट हुआ है? J two. जे टू जब एम फोर पे हो जाता है, J two on machine four, अब ये वापस कहाँ जाएगा? थर्ड पे चला जाएगा। तो ये यहाँ से एटीन मिनट्स पे उठ करके चला जाता है एम थ्री पर। J two goes to M three. Eighteen minutes पर आया है और कितने टाइम की प्रोसेसिंग इसको चाहिए? फाइव मिनट्स की। तो we again have J one, two, three, four and five. तो अब हम वापस से टाइम में चलते हैं। इलेवन से आगे बढ़े, फिफ्टीन पे हमारे को जो ब्रेक मिला तो उसमें हमने इसको जे टू को एंगेज कर दिया। आगे चलते हैं, सेवनटीन पे हमको ब्रेक मिल रहा है, J four is already in the queue. तो हम यहाँ पे क्या कर सकते हैं? अच्छा, फिफ्टीन पे हमने इसको एंगेज किया, फिफ्टीन पे हम इसको भी एंगेज कर सकते हैं। Fifteen and eight, J one already wait कर रहा था। फिफ्टीन पे ही हमने इसको भी शुरू किया था, फिफ्टीन पे ही हमने जे वन को शुरू कर दिया। जे वन जब एम थ्री पे फ्री होता है तो फिर ये जाता है फर्स्ट पे। ट्वेंटी थ्री पे ये जे वन यहाँ आ चुका है। कितनी देर के लिए आया है? फर्दर थ्री मिनट्स की प्रोसेसिंग चाहिए। तो ये जे वन कट गया। अब हमारे पास क्या है? J one, two, three, four and five. तो we are at fifteen minute mark. Fifteen minute पे जे टू भी शुरू हो गया, जे वन भी शुरू हो गया। फर्दर जाते हैं तो seventeen minute mark, seventeen minute mark पे जे फोर शुरू हो सकता है फॉर थ्री मिनट्स। थ्री मिनट्स के लिए स्टार्ट होगा। नाइन से वेट कर रहा है लेकिन सेवनटीन पे उसको मिला वर्क स्टेशन तो उसने एग्जीक्यूट कर लिया। तो J four twenty, J four M two पे जब कंप्लीट होता है तो फिर वो पूरा ही कंप्लीट हो जाता है। तो अब जे फोर कहीं भी नहीं जा रहा है, तो इसका मतलब जे फोर कंप्लीट हो गया है। I am left with one, two, three and five. One, two, three and five. Time line seventeen पे थे हम, अब आगे बढ़ते हैं तो टाइम लाइन एटीन आती है। एटीन पे आप इसको स्टार्ट कर सकते हो, eighteen and nine, twenty seven. Twenty seven तक आपको जे फाइव ले जाएगा।
हालांकि ये 11 पे आ गया था बट वो वेट कर रहा था क्योंकि उससे पहले दो जने आए हुए थे, तो 27 पे ही आपको आगे ले जा सकता है। J five from fourth machine, J five from fourth machine goes to first machine 4 minute की प्रोसेसिंग के लिए। यहाँ ये आ गया है J five for 4 minutes worth of processing. हम कहाँ पहुँच चुके हैं? 18 पे हमने अभी अलॉटमेंट किया है। अब 18 से आगे बढ़ेंगे तो हमारे पास 20 आएगा। 20 के लिए कोई जना वेट नहीं कर रहा है, आगे बढ़ जाते हैं। जब 23 पे पहुंचते हैं तो वी सी कि यहाँ पर एक वेटिंग ऑलरेडी चल रही है। 23 पे यहाँ भी वेटिंग चल रही है, 23 पे ये वाला भी वेटिंग में है। तो 23 पे एक तो यहाँ पे हम क्लियर कर सकते हैं 26 में जे वन को। जे वन एम वन पे जब कंप्लीट होता है तो वो पूरा कंप्लीट कर देता है काम, तो J one is clear now. तो मेरे पास ये भी कंप्लीट हो गया है, ये भी कंप्लीट हो गया है। I am left with 2 3 and 5, 2 3 and 5, 2 3 and 5। अब जब हम 23 पे जे वन हो गया, अब 23 पे ही हम इसको भी शुरू कर सकते हैं जे थ्री को, और ये भी 3 मिनट्स ही चलेगा, तो ये भी चलेगा 26 तक। दिस इज जे थ्री, ये कंप्लीट हो गया। जे थ्री जब एम थ्री पे फ्री होता है तो एक्चुअली उसका पूरा ही काम पूरा हो चुका है, वो फ्री, अब वो आगे कहीं एंट्री नहीं होगी। Now I should be having J two and J five, J two and J five in waiting. हम 26 टाइम लाइन तक तो पहुंच चुके हैं। 26 पे ये जे फाइव लोड नहीं हो सकता क्योंकि वो 27 पे ही यहाँ पहुंचेगा, बट 26 पे I can load J two for 5 minutes, taking me to 31 minutes, and this is J two. J two on M three, J two on M three done. Now it moves to second machine. Second machine पे ये आ गया जे टू 31। प्रोसेसिंग कितनी चाहिए इसको? 6 मिनट्स की। तो हम कहाँ तक आ गए? 26 मिनट्स तक आ गए। ये भी हमने एग्जीक्यूट कर दिया है। 26 से आगे गए तो 27 आया। 27 पे J five was waiting for 4 minutes. 27 and 4 31, J five, J five on M one, J five on M one, task complete. Now all you are left with is job 2। तो जैसे ही आप आगे जाओगे 31 पे ये आएगा, 31 पे 6 मिनट्स के लिए वेट कर रहा है ये, making it 37, job 2, job 2 complete, job 5 अभी कंप्लीट हो गया, जॉब 2 इधर से अलॉट होकर के इधर चला गया था। All done, we are through with all jobs. J two on M two actually concludes job 2 also. तो ये हो गया हमारा गैंट चार्ट और वो हो गया हमारा शेड्यूल फॉर इंडिविजुअल मशीन्स।
अब अगर हम चाहें तो इसको कंपेयर करके देख सकते हैं कि अगर हम फर्स्ट मशीन को देख रहे हैं तो फर्स्ट मशीन में सबसे पहले जे टू, फिर जे वन, फिर J five, J two, J one, J five. Timings क्या क्या है? ज़ीरो से सेवन, ट्वेंटी सेवन, ट्वेंटी थ्री से ट्वेंटी सिक्स, ज़ीरो से सेवन, ट्वेंटी थ्री से ट्वेंटी सिक्स और ट्वेंटी सेवन से थर्टी वन। मशीन टू को देखें तो सबसे पहले वन, फिर five, one five three four two, one five three four two. One की टाइमिंग है ज़ीरो से फाइव, टू की टाइमिंग है five plus six, five and six eleven, eleven and six seventeen, seventeen and three twenty, thirty one and six thirty seven, thirty one and six thirty seven. तो मशीन टू पे भी जो हमारा सीक्वेंस आया है वो बिल्कुल ऐसा ही आ रहा है। मशीन थ्री का अगर हम देखें तो सबसे पहले जे फोर, फिर one four one, then three and two, four one three two, four one three and two. ये कितनी देर एंगेज हुआ? ज़ीरो टू नाइन। सेकेंड जो एंगेज था वो fifteen to eight, fifteen and eight, twenty three, fifteen to twenty three. Third engagement was twenty three to twenty six, twenty three to twenty six and finally fourth engagement was twenty six to thirty one. तो ये हो गया हमारा मशीन थ्री कितनी कितनी देर एंगेज रही। एंड फाइनली अगर फोर्थ का चेक करना चाहें तो फर्स्ट अलॉटमेंट कहाँ है? थर्ड पे, फर्स्ट पे, थर्ड पे, फर्स्ट पे, सेकंड पे और फिफ्थ पे, सेकंड पे और फिफ्थ पे। फर्स्ट का अलॉटमेंट देखें तो ज़ीरो टू फोर हो गया, सेकंड का अलॉटमेंट देखें तो फाइव से लेके फिफ्टीन हो गया, थर्ड का अलॉटमेंट फिफ्टीन टू एटीन हो गया एंड फोर्थ का अलॉटमेंट एटीन टू ट्वेंटी सेवन हो गया। तो you can use either technique, ultimately solution तो सेम ही आना है क्योंकि हमने सेम टाइम फ्रेम यूज़ किए हैं, सेम मेथड यूज़ किया है, first come first serve use किया है और फिर टाइज को रिजॉल्व करने के लिए shortest processing time. तो अल्टीमेटली सोल्यूशन तो सेम ही आएंगे। आपको जो कन्वीनियंट लगता है, कंफर्टेबल लगता है, आप यूज़ कर सकते हैं। क्वेश्चन में कुछ नहीं मेंशनड है, Gantt chart is a very good alternative. Question में दोनों मेंशनड हैं, अगर आपको पढ़ाया गया है, जिन बुक्स को आपने रेफर किया उनमें दोनों हैं, तो you can make use of both these techniques. So this is it for job shop scheduling, जहां पे हमारा जो सीक्वेंस है वो रैंडम हो सकता है। टू फोर थ्री वन, कोई सीक्वेंस नहीं है यहाँ पे। वन स्किप करके टू पे आ गए, टू से थ्री स्किप करके फोर पे आ गए, फोर से वापस पीछे थ्री पे आ गए, थ्री से वापस एकदम पीछे वन पे आ गए। तो रैंडम जब भी आपका सीक्वेंस होगा प्रोसेसिंग का, job shop scheduling use कर सकते हैं। So this is it for job shop scheduling. Until we meet next time, do take care. Thanks for watching. Bye bye.